दोस्तों, अगर आपसे मैं कहूँ कि इस पृथ्वी पे जितना भी पानी मौजूद है, इससे तीन गुना ज़्यादा पानी धरती के अंदर पे मौजूद है, तो शायद आप मेरे बात पे यकीन नहीं करोगे। लेकिन दोस्तों, अभी ऐसा ही एक रिसर्च हुआ है जिसमें बताया गया है कि कैसे धरती के करीब करीब 700 किलोमीटर नीचे एक ऐसे समुद्र की खोज की गई है जो कि मतलब पृथ्वी के समुद्र से भी बहुत ज़्यादा बड़ा है और इसमें जो कि इसका पानी है वो करीब करीब धरती के पानी के तीन गुना ज़्यादा है। मतलब जितना भी दोस्तों हम लोग देखते हैं, जो मतलब पूरे वर्ल्ड का जो ज्योग्राफी में हम समझते हैं कि कैसे पूरी पानी जो पूरे समुद्र में फैला हुआ है, क्योंकि धरती पे सबसे ज़्यादा भाग महासागरों का ही है दोस्तों। करीब करीब सत्तर परसेंट से भी ज़्यादा हिस्सा धरती पे महासागरों का है। तो ऐसे में इतनी ज़्यादा मात्रा में पानी का धरती पे होना और इससे भी तीन गुना ज़्यादा मतलब पानी धरती के भीतर होना, ये कहीं ना कहीं पूरी दुनिया को बहुत ही ज़्यादा आश्चर्य में डालने वाला है। तो ये जो रिसर्च हुआ है दोस्तों, इसी पे हुआ है और ये बात मतलब पूरी दुनिया को आश्चर्यचकित कर देती है। तो चलिए जानते हैं कि आखिर ये पूरी बात है क्या। तो दोस्तों, ऐसे ही वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों, धरती पे पानी की मौजूदगी को हमेशा से ही वैज्ञानिकों ने समय समय पे खोजने का प्रयास किया है और ये जानने का प्रयास किया है कि आखिर इस पृथ्वी पे जो कि पानी की इतनी ज़्यादा मौजूदगी है, इसके पीछे का क्या कारण रहा है। तो ऐसे ही एक खोज में अमेरिकी एक वैज्ञानिक ने अभी हाल ही में ये पता लगाया है कि कैसे जो कि धरती के भीतर में मतलब धरती के 700 किलोमीटर के अंदर में मतलब पानी की जो मतलब इनको मतलब एक महासागर के रूप में मिला है और जिसके बारे में इन्होंने दावा किया है कि ये करीब करीब तीन गुना है दोस्तों, जो कि पृथ्वी पे महासागर मौजूद है, इसके तीन गुना है। तो दोस्तों, अमेरिकी वैज्ञानिक जैक बॉक्सन ने इसके बारे में बताया है कि कैसे ये समुद्र दोस्तों अपने आप में इतना विशालकाय है। दरअसल ये अंदर में मतलब पृथ्वी के अंदर में एक चट्टान है दोस्तों। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि पृथ्वी की संरचना जैसे कि हम जानते हैं दोस्तों, पृथ्वी के मोटे-मोटे चार भागों में हम लोग बांटते हैं। क्रस्ट हो गया, उसके बाद मेंटल हो गया दूसरा भाग, तीसरा भाग दोस्तों इसका आउटर कोर होता है और चौथा इसका इनर कोर होता है। तो इन चार भागों में मुख्य तरह से हम देखते हैं और जो कि पूरी दुनिया जिस पे बसी हुई है खास करके उसे हम क्रस्ट मानते हैं। तो दोस्तों, पृथ्वी की गहराई जो कि मतलब जिसका मिडिल पॉइंट है उसे छः हज़ार तीन सौ अठहत्तर किलोमीटर बताया जाता है। तो इसके बीच में ही दोस्तों ये चार परतों में मोटे तौर पर वैज्ञानिक इसे देखते हैं। तो इसके भीतर अभी तक दोस्तों खास करके बताया जाता था कि इसमें मैग्मा का भाग बहुत ज़्यादा है, मेंटली भाग में जो कि मेंटल वाला हिस्सा है इसमें मैग्मा की मौजूदगी बहुत ज़्यादा है। लेकिन अभी हाल ही के दिनों में जो खोज हुई है उसमें बताया गया है कि कैसे 700 किलोमीटर अंदर एक ऐसे चट्टान है जो कि एक स्पंज के रूप में है, मतलब ये पानी को पूरी तरह से सोख लेता है और इसके भीतर में इतना पानी मौजूद है कि ये करीब करीब जो कि धरती के तीन गुना मतलब पानी मौजूद है, जो कि धरती के समुद्र में जितना पानी है इससे ज़्यादा तीन गुना पानी इसके भीतर है मौजूद है।
तो ये रिसर्च अपने आप में ही बहुत ज़्यादा चौंकाने वाली है, क्योंकि इतना पानी दोस्तों धरती के भीतर में होना और उसके बाद वहीं दूसरी थ्योरी जो कि मैग्मा वाली है, तो दोस्तों कहीं ना कहीं ये वैज्ञानिक जगत में बहुत ज़्यादा मतलब खोज को लेके आकर्षित करने वाली बात हो गई है, क्योंकि अब वैज्ञानिक यह देखना चाह रहे थे कि है कि आखिर मेंटल में ऐसा कौन सा हिस्सा में क्या महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, कहीं लावा की बातें जो आती है और ये अभी जो पानी की बात आ गई है, तो ये दोनों आपस में बहुत ही ज़्यादा मतलब मिस्टीरियस बात होने वाली है, क्योंकि आने वाले समय में जब इसकी खोज होगी तभी ये बात पूरी तरह से क्लियर हो पाएगी। तो दरअसल दोस्तों वैज्ञानिकों ने जो इसकी खोज की है जो, तो उसमें बताया गया है कि कैसे ये मतलब 2000 जो सिस्मोमीटर होता है जिससे भूकंप को मापा जाता है दोस्तों, तो उसके द्वारा में इन्होंने 500 से ज़्यादा भूकंप को मतलब अध्ययन किया और जिसके द्वारा में मतलब जब ये भूकंप की जो तरंगे पृथ्वी मतलब इनर कोर से निकलते हुए पृथ्वी के अलग-अलग हिस्सों के भागों में जाती है, तो इनमें मतलब तरंगों में कई तरह के बदलाव आते हैं, क्योंकि जहाँ ठोस भाग आता है उसके बाद तरल भाग आता है, तो जहाँ ये तरल भाग आ जाता है दोस्तों तो ये तरंग अपने आप ऑटोमेटिकली धीरे हो जाती है। तो ऐसे ही तरंगों के द्वारा में इस तरह के समुद्र के जो कि पृथ्वी के भीतर पानी होने की बात कही जा रही है, इसको लेकर खोजा गया है। तो इसी के द्वारा ये वैज्ञानिकों ने बताया है कि कैसे समुद्र के मतलब जो इतना बड़ा भाग है, जो इतना बड़ा पानी का हिस्सा है, वो धरती के अंदर मौजूद है। इसी को लेकर ये चट्टान के बारे में बताया गया है कि जो ये चट्टान धरती के अंदर मौजूद है, जिसके अंदर में करीब करीब तीन, तीन गुना पानी जो कि समुद्र का है वो इकट्ठा हुआ पड़ा है। तो दोस्तों इसके पीछे जो वैज्ञानिक और भी एक बात बता रहे हैं वो ये है कि दोस्तों ये चट्टान का होना धरती के अंदर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर ऐसा नहीं होता है तो ये पूरा पानी अगर पूरा बाहर आ जाता है तो कहीं ना कहीं पूरी तरह से धरती मतलब पानियों में मतलब जो कि पूरी धरती में पानी मतलब पूरी जो भी हम लोग जहाँ भी सतह पे रहते हैं वो सब ढक जाएगा और सिर्फ पहाड़ की बड़ी-बड़ी चोटियाँ ही मौजूदा समय में बची रहेंगी। तो इस कारण से दोस्तों इस चट्टान को वैज्ञानिक बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण बता रहे हैं। तो दोस्तों ये थी जो कि ये अभी हाल ही में खोज हुआ है, जिसके बारे में बताया जा रहा है कि कैसे मतलब समुद्र को इतनी बड़ी हिस्सा जो कि हमारे धरती का इतना बड़ा हिस्सा है, समुद्र सत्तर प्रतिशत से भी ज़्यादा पानी का हिस्सा है, तो इससे भी तीन गुना ज़्यादा दोस्तों अगर धरती के अंदर मौजूद है तो कहीं ना कहीं ये बहुत ही ज़्यादा आश्चर्य की बात है। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको ये बात जानकर अच्छा लगा होगा। दोस्तों अगर आप ऐसे ही वीडियो देखने के शौकीन हैं दोस्तों तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे ही वीडियो बनाते रहते हैं। दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। जय हिंद दोस्तों।